सभी Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है आप सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के विषय में पढ़ेंगे एक कहानी जिसका नाम है गाजर का हलवा। ये आपकी पुस्तक महकती रजनीगंधा से ली गई है। शुरू करते हैं। सभी बच्चे दिए गए कार्य में कहानी को पढ़ेंगे और समझेंगे। एक चींटी थी, एक खरगोश था, एक बिल्ली भी थी। तो इस कहानी में कौन कौन था? एक चींटी, एक खरगोश और एक बिल्ली। खरगोश बड़ी सी गाजर लाया, चींटी चीनी ले आई, बिल्ली बोली दूध मैं लाऊंगी, चींटी बोली आओ कुछ बनाएं। तो प्यारे Goenkans, खरगोश ने क्या लाया? गाजर। चींटी ने चीनी और बिल्ली ने दूध। तो इन तीनों ने सोचा कि अब कुछ बनाएं। खरगोश खड़ा होकर बोला, गाजर से क्या बनेगा? बिल्ली बोली, बनेगा बनेगा। सबने मिलकर आग जलाई। उन सबने मिलकर क्या किया? आग जलाई। मैं आशा करती हूँ आप सभी Goenkans अपनी अपनी पुस्तक पर देख रहे हैं और इस कहानी को पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं। दूध और गाजर को खूब पकाया, फिर चीनी डाली, कुछ लाल लाल बन गया। सब मिलकर खाने बैठे, सब बोले वाह वाह। खरगोश बोला, ये तो गाजर से भी बढ़िया है। तो प्यारे बच्चों, जब उन्होंने गाजर, दूध और चीनी को मिला के कुछ बनाया, तो जब वो खाने लगे तो उन्होंने कहा वाह वाह, ये तो बहुत बढ़िया है। खरगोश बोला, ये तो गाजर से भी बढ़िया है। बिल्ली बोली, ये तो दूध से भी बढ़िया है। चींटी बोली, ये तो चीनी से भी बढ़िया है। सभी एक साथ बोल उठे, ये तो हलवा है हलवा। वह कितना मीठा है, कितना बढ़िया हलवा। तो उन्होंने क्या कहा? जब तीनों ने कहा कि ये गाजर से भी बढ़िया है, चीनी से भी बढ़िया है, दूध से भी बढ़िया है, तो तीनों ने मिलकर क्या कहा? ये तो हलवा है हलवा, कितना मीठा, कितना बढ़िया हलवा। खाकर मजा आ गया गाजर का हलवा। हम सब ने बनाया गाजर का हलवा। तो प्यारे Goenkans, उन्होंने क्या बनाया था? गाजर का हलवा। आशा है आप सभी बच्चे इस कहानी को ऐसे ही फिर से दोहराएंगे और समझेंगे। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।